लास्ट लेक्चर में हमने new project बनाना, उसको run करना सीख्छा था आपको याद होगा कि last project में हमें hot reloading हमारा missing हो गया था वो मैं आपको आज चला के दिखाऊंगा पहले last lecture का थरुबसा recap हो जाए last lecture में हमने discuss किया था react-native init my first project से आपने आप project की add कर लेंगे इन केस अगर यह कमांड नहीं चल दी तो आप ट्राइ करेंगे एन पी एक्स रियक्ट डैश नेटिव इनिट माई फिर्स प्रोजेक्ट टू टू थ्री मिनिट्स में एप बनेगी उसके बाद हमने डिसक्स किया था कि आप इस प्रोजेक्ट में जाएंगे आयोस के केस में आयोस में जाके जो नीचे वाली ब्लू फाइल है इसका नाम XC workspace है, इसको double click करके open करेंगे, यह Xcode में open हो जाएगी, और यहां से इस button को press करेंगे, तो project run हो जागा यह आपके सामने, plus मैंने आपको यह भी बताया था कि Xcode जो है, वो metro bundler को automatically run कर देता है, यह हमारे सामने metro bundler run हो आप, और हमारी एप metro bundler के उपर run हो रही है, यह green color में आपको नज़र आ रहा है, 100% done, दूसरी बात हम ने डिसक्स की, के Android के case में, हम Android Studio में जाएंगे, open project में जाने के बाद, react native के project के अंदर, एक Android का folder होगा, उसको open करेंगे, उसके बाद हमारे पस दो options होंगे, या तो Android Studio में डिरेक्ट हम run का button प्रेस कर दे, या फिर simulator को manually launch करने के बाद, terminal में जाके, project के directory में जाने के बाद, react-native run-android की command चला देंगे, again, command ना चले तो आप npx react-native run-android करेंगे, तो आपका project, खुद बखुद Metro Bundler run हो जाएगा, और Android के simulator में आपका project चल जाएगा, Android की case में problem यहाती थी, कि अगर आप direct project चलाते हैं, तो Metro Bundler run नहीं होता, तो उसका एक हर एक और solution में आपको बताया था, कि आप react-native start की command चलाएंगे, तो Metro Bundler manually run हो जाएगा, और project आप Android Studio के run के button से run कर लेंगे, एक और बात हमने discuss की कि react-native में अगर आपके पास 3-4 options किसी code को चलाने के लिए नहीं तो आप इस technology से तंग भी आ सकते हैं, इसलिए आपके पास डेरों solutions होने चाहिए, ताकि एक solution काम ना करें तो आप दूसरे से काम को चला सकें, अब आप देखें जब एक दफा प्रोजेक्ट चल जाएगा उसके बाद आपको अंदाज़ा होगा कि react-native में काम करने के क्या पायदे हैं, इस वक्त मैंने आपके सामने एक प्रोजेक्ट रन किया वहाँ, उसके बाद मैंने आपको बताया था आप या तो एटम इंस्टॉल कर ले या वी एस कोड तो उसमें आपन करना है, लेकिन एटम या वी एस कोड में जब आप प्रोजेक्ट उपन करेंगे तो ना आप Android का फोल्डर उपन करेंगे ना iOS का, बलके जो मेन प्रोजेक्ट डिरेक्टरी है जो डेस्टॉप पे हमारे केस में माई फरस्ट आप के नाम का फोल्डर है उसको उपन करेंगे, उसके बाद app.js में आएंगे, यह वह फाइल है जो अब आपके सामने करिश्मा दिखाएगी कि आप एक जगह पर कोड लिखेंगे और दो जगह पर रन होगा, यह देखें लेट का मैंने व्यू खतम किया, अब मैं Command S दबाऊंगा यानि सेव करऊंगा, तो आप देखेंग एक दम रिफ्रेश हुआ और लेट लिखावा आगया, अब मैं लेट की जगह A लिख दूँगा, Command S के रिफ्रेश हुआ तो A आगया, यह वो होड रिलोडिंग का फीचर है, जो फ्लेटर में भी मौझूद है, रियक में मौझूद है, और यह वो ब्यूटी है, रियक कर्मेंट में देख लेंगे, यह सामने आपके कोड है, इस सारे कोड को आप रिमूव करें, नया प्रोजेक्ट बनाएं, अब आपका टास यह है कि आपने खुद से यह देखना है कि टेक्स फील किस तरह बनती है, बटन किस तरह लगते हैं, तो कोशिश करें नेक्स्ट वी को हम डिसकस करें और उनके पॉसिबल सिलुशन्स डिसकस करें, तो अगें आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, आगे बहुत कुछ आ रहा है, हमने रियल टाइम ट्रोजेक्स पे भी काम करना है, इसको मिस्स नहीं करें, और कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट्स कर